नमस्कार दोस्तों आप सभी को हमारा Hindi Health YouTube चैनल घड़ेलो हेल्थ में स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा मुो की लार के फायदे के बारे में जी हां दोस्तों मुो की लार के फायदे यह आपको सुनने में भले ही अजिब लगड़े है लेकिन अगर आप इसके फायदे के बाड़े में जानेंगे तो हैरन हो जाएंगे दोस्तो मूग की लाड़ के बिसय में आज हम आपको जो बताने जाड़े है उसे जानकर आप हैरन रह जाएंगे क्योंकि मू की लाड़ आपके जीवन को सवारने में कितना मैत्वपुन सावित हो सकता है आप सोच भी नहीं सकते जी हाँ ये में नहीं बलकी 3000 साल पहले जनमे डीसी वागवद जी ने लाड़ के औसोदिय गुरों के बारे में काफी कुछ बताया है जो आपकी कई विमर्यों को खतम कर सकता है मो की लाड़ के फाइदे जो हम आपको बताने जारे है जिसे अपना कर आप कई विमर्यों को खुद से दूर रख सकते है तो दोस्तों आईए जानते हैं मो की लाड़ के फाइदे के बारे में फाइदे नमबर एक दीन की शुरुवात पानी से कड़े सुभा उठते ही सबसे पहले उम्ड़ के हिसाब से अगर छोटे बच्चे है तो एक गलास वड़े है तो दो से तीन गलास पानी पी ले याद रखे सुभा का पानी कुल्ला करने से भी पहले पीना चाहिए और साथ ही ये भी याद रखे कि पानी को हमेशा घुट घुट कर धीरे धीरे और बैट कर ही पीना चाहिए कहते हैं कि सुभा का लार पेट के लिए बेहत लाबदैक होता है जब आप पानी पीते हो तो राद भर मुँ में जमा लार पानी के साथ आपके पेट के अंदर जाता है जो पेट के लिए काफी भाइदमन साबित होता है अगर आपका पेट अच्छा रहेगा तो आपके सरीर भी अच्छा रहेगा इसलिए सुभा का लाड बेहत किम्ती है इसे यूही बरबाद ना करे फाइदे नमबर तीन घाव भरने में मददगार सुभा की लाड घाव फर लगाने से घाव जल्दी भरने लगता है यहां तक कि डाइबिटिज के पेसिन के घाव फर भी रामबन की तरह काम करता है यह मू की लाड फाइदे नमबर चाड चस्मा उताने में मददगार सुभा की लाड काजल की तरह आँखों में लगाने से आँखों की रौस्मी बढ़ती है और चस्मा तक उतर जाता है फाइदे नमबर पांच कॉंजंक्टिविटिस मतलब आँख आना इसमें आँखे लाल हो जाती है आँखों में काफी दर्द होता है जलने के साथ कुझलहड भी रहता है आँखों से पानी आता रहता है और आँखों में कीचर भी जमा होता रहता है अगर सुभा की लाड आप अपने आँखों में लगाएंगे तो 24 गंटे के भीतर आँख ठीक हो जाता है फाइदे नमबर 6 जलने के दाग यहां तक कि सुभा सुभा की लाड जले हुए दाग पर रोज लगाने से 6-8 माइने में दाग मिठने लगते हैं यह मूँ की लाड के फाइदे इतना ही नहीं मूँ की लाड और भी बहुत सारे बिमारियों जैसे एकजिमा, सोडायसिस और भेंगफन जैसे बिमारियों में भी काफी फाइदे मन साबित होता है तो क्यों ना आज से ही हम अपना ये रूठीन बना ले कि सुबह उठते ही सबसे पहले भड़पूर मात्रा में पानी पिए और बिमारियों को अलविदा कहे तो दोस्तो आज के लिए इतना ही उम्मिद करता हूँ कि आपको हमारा इस वीडियो पसंद आये है अगर आपको हमारा इस वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को लाइक और सेयर जरूर करें अगर आपने अविदा का हमारा इस यूटूब चैनल घरलू हिल्थ को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले और भी वीडियो की अपडेट्स आपको जल्दी मिल सके तो दोस्तो तब तक के लिए टेक केर